हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे धातु एवं उनके जो फोर्जन जो टेम्परेचर है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और यहाँ से भी एग्जाम में एक नंबर तो पूछा ही जाता है यहाँ से, तो इसीलिए इस वाले टॉपिक को आप अच्छे से देख लें। ओके फ्रेंड्स, तो एक तरफ फ्रेंड्स दिया गया है धातु और एक तरफ फोर्जन जो उसका तापमान है वो डिग्री सेंटीग्रेड में दिया गया है। अब आइए एक एक कर कर देख लेते हैं किसका कितना होता है। तो पहला दिया गया है पहले नंबर पर पिटवा लोहा यानी कि रॉट आयरन। तो जो रॉट आयरन है इसका जो फोर्जन जो टेम्परेचर है वो कितना होता है, तो 850 से 1300 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगला दिया गया है मृदु लोहा यानी कि माइल्ड स्टील। तो माइल्ड स्टील का फोर्जन टेम्परेचर कितना होता है, तो 800 से 1250 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगला दिया गया है मध्यम कार्बन इस्पात यानी कि मीडियम कार्बन स्टील का कितना होता है, तो इसका होता है 750 से 1250 होता है। अगला दिया गया है फोर्थ नंबर में उच्च कार्बन इस्पात यानी कि हाई कार्बन स्टील का कितना होता है, और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसका कितना होता है, तो इसका होता है 800 से 1120 होता है डिग्री सेंटीग्रेड। अगला है अगला है बेदाग इस्पात यानी कि स्टेनलेस स्टील, इसका कितना होता है फोर्जन तापमान जो है वो कितना होता है, तो 900 से 1200 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगला दिया गया है पीतल, तांबा और कांसा, इन तीनों का कितना होता है फोर्जन जो तापमान है वो कितना होता है, तो 550 से 900 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगला दिया गया है एल्युमिनियम तथा मैग्नीशियम, इन दोनों का कितना होता है, तो 300 से 830 होता है। तो I hope ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। और फ्रेंड्स, अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। Okay friends, thanks for watching.